नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ कि अच्छे होंगे आप सब। आज हम आपको सुबह नाश्ते से संबंधित सभी तेरह महत्वपूर्ण सवालों के जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। अब आपका प्रश्न एक है, सुबह के नाश्ते में बासी रोटी खाने से क्या होता है? आपका प्रश्न दो है, सुबह नाश्ते में अंडे खाने के क्या फायदे होते हैं? आपका प्रश्न तीन है, सुबह के नाश्ते में दही क्यों नहीं खानी चाहिए? आपका प्रश्न चार है, नाश्ते में खट्टी चीज़ें खाने से मना क्यों करते हैं? आपका प्रश्न पाँच है, सुबह के नाश्ते में ओट्स खाने से क्या होता है? आपका प्रश्न छः है, क्या सुबह के नाश्ते में चाय पीना सही होता है? आपका प्रश्न सात है, नाश्ते में आलू पूरी खाने से क्यों बचना चाहिए? आपका प्रश्न आठ है, सुबह के नाश्ते में दूध पीने से क्या होता है? आपका प्रश्न नौ है, सुबह नाश्ते में कौन सा जूस पीना चाहिए? आपका प्रश्न दस है, नाश्ते में केले खाने से क्या नुकसान होता है? आपका प्रश्न ग्यारह है, क्या सुबह के नाश्ते में पराठे खाना सही रहता है? आपका प्रश्न बारह है, नाश्ते में जूस और दूध में से कौन सा ज़्यादा बेहतर है? आपका प्रश्न तेरह है, नाश्ते में चाय के साथ रोटी खाने से क्या होता है? आपका प्रश्न एक है, सुबह के नाश्ते में बासी रोटी खाने से क्या होता है? आपका उत्तर है, दरअसल डायबिटीज के रोगियों के लिए बासी रोटी खाना फायदेमंद हो सकता है। अगर आपको डायबिटीज है तो सुबह के समय बासी रोटी को दूध के साथ खाना फायदेमंद हो सकता है। इससे आपके शरीर में शर्करा का स्तर संतुलित रहेगा। इसके अलावा अगर आपको ब्लड प्रेशर की समस्या है तो बासी रोटी खाना लाभकारी होगा। ठंडे दूध के साथ बासी रोटी खाने से बढ़ा हुआ रक्तचाप संतुलित रहता है। पेट की समस्याओं और एसिडिटी से राहत के लिए भी सुबह के वक्त दूध के साथ ही बासी रोटी खाना काफ़ी लाभदायक होता है। बासी रोटी सेहत बनाने वालों के लिए भी फायदेमंद है। कई फिटनेस सेंटर और जिसमें एक्सरसाइज के साथ सुबह बासी रोटी खाने की सलाह दी जाती है। ताज़ी रोटी की अपेक्षा बासी रोटी अधिक पौष्टिक होती है, क्योंकि लंबे समय तक रखे रहने के कारण इसमें जो बैक्टीरिया होते हैं वे सेहत बनाने में लाभकारी होते हैं। आपका प्रश्न दो है, सुबह नाश्ते में अंडे खाने के क्या फ़ायदे होते हैं? आपका उत्तर है, अगर आप रोज़ाना नाश्ते में दो अंडों का सेवन करते हैं तो आपको पर्याप्त मात्रा में protein, calcium, zinc, selenium, phosphorus, healthy fats आदि प्राप्त होते हैं। वहीं विटामिन में आपके शरीर को vitamin A, vitamin D, vitamin E, vitamin B दो, विटामिन बी पाँच, विटामिन बी छः और विटामिन बी नौ, विटामिन के, विटामिन बी बारह भी मिलते हैं। दरअसल अंडे में मौजूद प्रोटीन शरीर को धीरे धीरे पचकर एनर्जी देता है, जिससे आप पूरे दिन एनर्जेटिक फील करते हैं।
आपका प्रश्न दो है, सुबह नाश्ते में अंडे खाने के क्या फायदे होते हैं? आपका उत्तर है, अंडे में हड्डियों की मजबूती के लिए जरूरी कैल्शियम, विटामिन डी और प्रोटीन तीनों तत्व होते हैं, इसलिए हड्डियों की कमजोरी को दूर करने के लिए अंडों का सेवन किया जा सकता है। अंडा आपके नर्वस सिस्टम को भी हेल्दी रखता है। इसकी जर्दी में मौजूद कोलिन एक जरूरी पोषक तत्व होता है जो नर्वस सिस्टम के लिए जरूरी होता है। अंडे आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता को मजबूत बनाते हैं, जिससे आप बीमारियों व संक्रमणों से दूर रहते हैं। अंडे में कैलोरी की मात्रा कम होती है, जिस कारण आप वेट लॉस डाइट में इसका आसानी से सेवन कर सकते हैं। आपका प्रश्न तीन है, सुबह के नाश्ते में दही क्यों नहीं खानी चाहिए? आपका उत्तर है, दही खाना सेहत के लिए कई मायने में फायदेमंद होता है। इसमें कैल्शियम अधिक होता है जो हड्डियों दांतों को मजबूत बनाता है, किसी भी इन्फेक्शन को कम करता है। लेकिन दही का सेवन नाश्ते में ना करें। दही नेचर में एसिडिक होती है, जिससे गैस की समस्या बढ़ सकती है। अब सुबह ही आप एक बड़ी कटोरी दही खाकर ऑफिस कॉलेज जाते हैं तो सारा दिन गैस से परेशान रहेंगे। दही पित्त कफ भी बढ़ाती है। यदि आप सुबह ही दही खाएंगे तो खांसी, गले में खराश की समस्या हो सकती है। आपका प्रश्न चार है, नाश्ते में खट्टी चीज़ें खाने से मना क्यों करते हैं? आपका उत्तर है, अगर आप घर या बाहर का बना अचार, सॉस, हरी चटनी के साथ ही कोई भी सिट्रस फल जैसे संतरा, नींबू, मौसमी, वाइट सिरका, टमाटर आदि ना खाएं। ये सभी स्वभाव में एसिडिक होते हैं, जिससे गैस बनने से पेट और सीने में जलन की समस्या हो सकती है। टमाटर में बहुत अधिक मात्रा में एसिड की मात्रा अधिक होती है, तो जब आप सुबह में टमाटर खाएंगे तो गैस, जलन, पेट दर्द होने की संभावना बढ़ जाती है। आपका प्रश्न पाँच है, सुबह के नाश्ते में ओट्स खाने से क्या होता है? आपका उत्तर है, दरअसल झटपट तैयार होने वाला ओट्स खाने में स्वादिष्ट होने के साथ ही हेल्दी भी है। हर दिन नाश्ते में ओट्स खाने से आप दिन भर चुस्त दुरुस्त महसूस करते हैं। ओट्स को जौ से तैयार किया जाता है। यह बाजार में कई तरह के फ्लेवर में मिलता है। रोजाना आप अगर 30 से 40 ग्राम ओट्स का सेवन करते हैं तो इससे आपके शरीर को कई तरह के फायदे होते हैं। इसमें पाया जाने वाला विशेष प्रकार का फाइबर बीटा ग्लूकेन शरीर को खूब फायदा पहुंचाता है। आपका प्रश्न छः है, क्या सुबह के नाश्ते में चाय पीना सही होता है? आपका उत्तर है, एक्सपर्ट बताते हैं कि सुबह के नाश्ते में चाय पीने से पेट फूल जाता है, भूख नहीं लगती है, गैस की समस्या होती है, थकान महसूस होती है।
इससे वजन भी बढ़ता है। वजन इसलिए बढ़ता है क्योंकि दूध में घुली चीनी हमारी बॉडी में जाती है और दूध में चाय पत्ती के रहने से एंटीऑक्सीडेंट का प्रभाव कम हो जाता है। इसलिए लोगों को कोशिश करनी चाहिए कि चाय की बजाय अन्य सेहतमंद पेय पदार्थों का सेवन करना चाहिए। इसके साथ ही चाय की पत्तियों में कई केमिकल्स होते हैं जिनमें निकोटीन, कैफीन इत्यादि मिला होता है। इसके कारण आप इसे पीने के आदी हो जाते हैं। अगर आप ज़्यादा चाय पीना शुरू करेंगे तो इससे कई तरह की बीमारी हो सकती हैं। आपका प्रश्न सात, नाश्ते में आलू पूरी खाने से क्यों बचना चाहिए? आपका उत्तर है, कुछ लोगों को आज भी ब्रेड, अंडा, फल, जूस, दूध आदि का सेवन करना नाश्ते में पसंद नहीं आता है। उन्हें लगता है कि ये सब चीज़ें खा कर पेट ही नहीं भरा। ऐसे लोग नाश्ते में पूरी पराठा खाते हैं। चूँकि ये सब तेल घी में बनते हैं, इसलिए सुबह के समय अधिक तेल घी खाना अच्छा नहीं होता है। पेट में हैवी महसूस हो सकता है, ब्लोटिंग, गैस की समस्या हो सकती है। साथ ही बहुत ज़्यादा ब्रेड का सेवन भी ठीक नहीं है। इसमें कार्बोहाइड्रेट अधिक होता है, इसलिए यह आसानी से पचता नहीं है। आपका प्रश्न है आठ है, सुबह के नाश्ते में दूध पीने से क्या होता है? आपका उत्तर है, दूध में कई पोषक तत्व हैं जिसे अगर सुबह के नाश्ते में शामिल किया जाए तो यह कई तरह के स्वास्थ्य लाभ पहुंचा सकता है। उदाहरण के तौर पर यह आपके वंश को मजबूत बनाता है। इसमें मौजूद calcium, potassium, phosphorus, magnesium, protein, vitamin जैसे ढेर सारे पोषक तत्व आपको दिन भर एक्टिव रहने में मदद करते हैं। दूध सुपाच्य नहीं होता और इसे पचाने में वक्त लगता है। ऐसे में जिनका पाचन तंत्र कमजोर है उन्हें सुबह दूध पीने पर दिन भर पेट भारी लगने की शिकायत रह सकती है। यही नहीं, कई लोगों को पेट में दर्द और इनडाइजेशन की समस्या भी हो सकती है। आपका प्रश्न नौ है, सुबह नाश्ते में कौन सा जूस पीना चाहिए? आपका उत्तर है, अनार का जूस इस लिस्ट में सबसे ऊपर आता है। शुगर और कैलोरी होने के बावजूद इसके एंटीऑक्सीडेंट्स शरीर के लिए बहुत फायदेमंद होते हैं। अनार के जूस में पाए जाने वाला एंटीऑक्सीडेंट ग्रीन टी से भी ज़्यादा असरदार माना जाता है। आपका प्रश्न दस है, नाश्ते में केले खाने से क्या नुकसान होता है? आपका उत्तर है, दरअसल केला आपको एनर्जी देता है। यह एक बेहद ही सस्ता और सालों भर मिलने वाला फल है, लेकिन केला खाने का भी प्रॉपर समय होता है। केला पेट की सेहत को भी दुरुस्त रखता है। यदि आप इसे सुबह के समय खाते हैं तो ऐसा ना करें। खाली पेट केला खाने से पोटेशियम, मैग्नीशियम की मात्रा का बैलेंस खराब हो सकता है। इसमें एसिड भी होता है। नाश्ते में केला खाने से पाचन तंत्र को नुकसान पहुंच सकता है। आपका प्रश्न है ग्यारह है, क्या सुबह के नाश्ते में पराठे खाना सही रहता है? आपका उत्तर है, सुबह का नाश्ता हेल्दी होना चाहिए। नाश्ते में ऐसे फूड का सेवन करना चाहिए जो प्रोटीन, फाइबर के साथ ऊर्जा देने वाला हो। डाइट एक्सपर्ट्स के बात करने पर पता चलता है कि नाश्ते में आलू के पराठे खाए जा सकते हैं। रोजाना आलू के पराठे खाने पर डाइट एक्सपर्ट भी मना करते हैं। दरअसल आलू में कार्बोहाइड्रेट और स्टार्च की मात्रा बहुत अधिक होती है, जो वजन बढ़ाने का काम करते हैं। आलू में potassium, vitamin A, vitamin C, magnesium, phosphorus, iron और जिंक जैसे पोषक तत्व पाए जाते हैं। आलू में प्रोटीन और ग्लूकोज की भी मात्रा पर्याप्त होती है। यह शरीर को ऊर्जा देने के साथ मजबूत बनाने में भी मदद करता है। आपका प्रश्न बारह है, नाश्ते में जूस और दूध में से कौन सा ज़्यादा बेहतर है? आपका उत्तर है, जूस और दूध की इस जंग में दूध बाजी मारता नजर आता है, क्योंकि दूध में कैल्शियम होता है जो हमारी हड्डियों और दांतों को मजबूत बनाता है, जबकि ऑरेंज जूस दांतों के इनेमल को नुकसान पहुंचा सकता है। दूसरी बात यह है कि एक गिलास दूध पीने से आपका पेट भरा हुआ महसूस होता है और आपको देर तक भूख नहीं लगती, जबकि एक गिलास जूस पीने के बाद आपको पेट भरने वाली फीलिंग नहीं आती है। दूध में हेल्दी प्रोटीन होता है, जिससे आप दिन भर अनहेल्दी स्नैकिंग करने से बच सकते हैं। लिहाजा डिनर और ब्रेकफास्ट के बीच के आठ से नौ घंटे की फास्टिंग को तोड़ने के लिए जूस से बेहतर ऑप्शन दूध का होता है। आपका प्रश्न तेरह है, नाश्ते में चाय के साथ रोटी खाने से क्या होता है? आपका उत्तर है, एक्सपर्ट्स के अनुसार ब्रेकफास्ट में चाय के साथ रोटी खाना स्वास्थ्य के नज़रिए से बहुत ही नुकसानदायक है, क्योंकि दोनों को एक साथ खाने से पूरा पोषण नहीं मिलता है। इसके अलावा कैफीन युक्त चाय पीकर दिन की शुरुआत करना सेहत के लिए हानिकारक साबित होता है। वैसे तो कुछ भी खाने के साथ चाय पीना सही नहीं होता है, क्योंकि चाय के साथ रोटी या चपाती खाने पर आयरन यानी कैल्शियम शरीर सोख नहीं पाता है, जिसके कारण इस तरह के नाश्ता से शरीर को ऊर्जा और पोषणता न के बराबर मिलता है। धन्यवाद दोस्तों हमारी वीडियो आप लोगों को देखने के लिए। दोस्तों यदि हमारी वीडियो आप लोगों को पसंद आई है तो प्लीज़ एक लाइक और सब्सक्राइब जरूर करके जाएं। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में।